आज मैं लेकर आई हूँ आप सबके लिए एक अनोखा और प्यारा सा व्लॉग यह हल्दी सेर्मिनी का बहुत प्यारा सा व्लॉग है तो सबसे पहले स्टार्ट होता है यहां का डेकोरेशन और इसके बाद हम हल्दी भी रेड़ी कर लेते हैं इसके बाद ब्राइट एन गूरूम का फोटो शूट होता है फोटो शूट उनका जब कंप्लीट हो जाता है तो वो आते हैं स्टेज पर और वो दोनों की साथ में ही इंट्री होती है, हल्दी सेरमनी तो सब का फेवरेट होता है क्योंकि इसमें बहुत जाधा मस्ती करने को मिलती है और सब मस्त डांस करते है, फैमिली का get together होता है, मस्ती करते हैं, photo shoot होता है हल्दी खेलता हैं, तो इसलिए ये सब का ये function सब का measurable होता है और इंडियन रिच्वल में हल्दी फंक्षन तो बहुत ही जादा इंपॉर्टेंट फंक्षन है शादी के पहले ब्राइड ग्रूम को हल्दी लगाई जाती है इसके बाद होती है वेडिंग और यहां पर हम सबने हल्दी से बहुत खेला एक दूसरे को भी हल्दी लग तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करिए अगर आपको अच्छा लगता है तो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलेगा यहां और कॉमेंट पर बताईए कि हल्दी फंक्षन किसे किसे पसंद है मुझे तो हल्दी फंक्षन में बहुत मजा आता है और हल्दी सेरमेनी इंडियन फंक्षन का मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट होता है जब सारी फैमली मेंबर्स ने सब को ग्रूम को और ब्रैट को हल्दी लगा दी इसके बाद ये दोनों एक दूसरे के को भी हल्दी लगा रहे थे और फिर बहुत मजा आ रहा था यह सब देखके ब्रैट और ग्रूम के हल्दी होने के बाद ये मेरे भाई की भी हल्दी हो रही थी वहीं पर क्यूंकि उसका व्रतवंद था तो व्रतवंद पे भी हल्दी लगाई जाती है व्रतवंद के पहले तो उसकी भी हल्दी हमने यहीं पर कर ली फिर यहां पर ग्रूम को म मेहदी लगा रही है इसके बाद स्टार्ट होता है डान्स तो ये था मेरा हल्दी ब्लॉग मिलते हैं नेक्स्ट वेडिंग ब्लॉग पे थामनेक्स वाओ़किंग।